सुनो आगे से ऐसा हुआ ना तो छोड़ूंगा नहीं क्या चल रहा था यहां वो क्या न दीदी यहां पर मैं खाना खाने के लिए आया था खाना खाके तो हो गया अब चलता हूं कि एक कोफी कारेगर नहीं है कारेगर है बड़ा मारिक ने ओडर लिया इनको आज गुआ थे हैं आज आजा आजा तेरा इंतजार था आने यह बचा कोफी तयार हो गई मैडम को दे मैं कोफी कि अधिक वाव अधिक वाव अधिक वाव अधिक वाव में अपनी पूरी लाइफ में ऐसे कोफी कभी नहीं पी थी कोफी किसने बनाई है सुना मालीक हां मैं बुला रही है हां हां मैं इन्हों नहीं बनाया नमस्कार नाम क्या है कुम्ब कोडम स्ट्रॉम काफी मेडम मैंने आपका नाम पूछा मदू सुनन मेडम गुड़ मिस्टर मद्यसूदन बहुत बहुत थैंक्स माँ इस कॉफी से आपने मुझे इंप्रेस कर दिया अब आपके इस कॉफी से मैं सबको इंप्रेस कर सकती हूं आज के बाद जब भी मैं यहां हूं मुझे हमेशा ऐसी कॉफी मिलने चाहिए और आपकी यह कॉफी टॉप आप दे वर्ल्ट है यह लीजे पैसे यह मालिक है मैं नौकर हूं थैंक्यू आप इस रेस्टूरंट के ओनर हैं आपको देखके लगता नहीं है आपको देखके ल मिस्टर मादर सुदन जी माडम जी माडम लाइक यू अब तो मालिक की लोटरी लग गई वहां की स्पेशल मश्टिया एक स्पेशल देश के लिए मंगवाते हैं जो कि मलेशिया में बहुत मशूर है मिट्टी के मट्के में मश्टी का सालन यहां का मशूर एरिया ग्रेग फिल्ड जिससे लिटिल इंडिया भी कहा जाता है क्योंकि इस एरिया में एक ही इंडियन क्या भाई उस टेबल पर एक तूप देदो कि यह पार कस्तमर ने तजार कर रहे गया मैं क्या कर रहा हूं भाई यह जो मच्छी दोने का काम है आपको शुभा नहीं देता भाई अरे मेरे हाथों में जादू है इसलिए तो लोग आते हैं ना रुकने दे चत्व करना चाहता ना दालते हैं और सुन यह को बाल में मचली निकाल लेगा वरनाट तूर जाएगी ठीक यह कार्तिक मधु सुधन का बेटा एमल कॉलेज का स्टुडेंट गे स्टुडेंट डोनों की कॉलेज की पंध्न साल की दुष्मनी जबडे का कारण थी एक लड़की और आज भी कारेस का कारण है एक लड़की पवित्रा कि बेटी मुझे लिप्ट दोगी नो प्रॉबलम आई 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 कियों क्या हुआ तर गई क्या चलो रेस लगाओगी गल्फरेंट के सामने हीरो बन रहा है तो तुम क्या अपने बॉइफरेंट के सामने चोफ कर रही हो ठी डर्टी फैलो अगर हिम्मद है तो मेरे कॉलेज इसके फ्रेंट के साथ रेस लगा के दिखा चैलेंज चैलेंज कर दो कर दो कर दो कर दो कर दो कर दो दो कर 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 दो श्रुशन, रिना हु नडा के क्व constant इसले मच्छी का सालन बनने में भी लेट हो रहा है पिछले 10 सालों से आपने हमारा साथ दिया है हमारी मच्छी का सालन आपने हमेशा पसंद किया है एक बिंती करता हूं मिठी के हाड़ी में हम जो यह मच्छी का सालन बनाते आए हैं आज आपको वो मच्छी का सालन हमारी तरफ से totally free ब्रो यही मच्छी का सालन है क्या जी वाव सूपर मलीग जी आप किननाई से हो क्या जी हाँ मैं चैननाई से हूँ अट रूसर्थ रूसर्झन आप मेंगड़िया आप मेंगड़िया आप मेंगbor अथ धगते हैं और रोसरा आप है है कि वेलव आप वे खिक थे डिया क्यों लड़की का करियर ज़रूरी नहीं है क्या लड़कों को नौकरी करो नौकरी करो कहते हैं लड़की अपने पेर पे भी ना खड़ी हो आपका दिमाग खड़ाव हो गया है क्या अरे ऐसा कुछ नहीं है बाबा तुम्हारे ससूर मेरे पापा ने फोन ले लिया था क्या ड लचिट भी कमाल है मेरी लाइफ पे क्या सिर्थ तुम्हारा ही अधिकार है तुम्हारी तो यह अधिकार तो बाप से ज्यादा मा का होता है यहां से सुन लो पैर रिजे रख तो इसे चोटे कबड़े पैन के पैर उपर रखने बैठी अगर इसकी तमीज नहीं है तो जा यहा अपनी मा के साथ रह रहे हैं वही तो डर है तुम्हारे घर की लड़कियों से अच्छी परवरिश दे रही हूं मैं कहे देती हूं मैं तुम्हारे बाप का फोन है तुम्हारे देखो से खुशू को लेकर तुम्हारे बाप से जगड रहे थी मैं एधर दे फून इधर दे फून मा प्लीज देखो कान खोलके सुनलो मेरी साट सल्काव इधने इधर घदे की आलाद प्हून है और जाकर पूरे कप्ड़े पहने कर आओ अग इसे ऐसे ये कप्ड़े पहने तो छोड़ों ही नहीं YESS चिक्रोप स्टोपीट तुम यहां आया कैसे अरे वो बैलकणी से आया सब्सक्राइब कर दो किया और ना ही मुझे तैंक्स बोला इतनी गलतिया फुद करती हो और मुझे पूछ रहेुँ क्यों आए क्राइर के the city कौई त्हेंक्स कहने के लिए बाला किनिस जरBack ता है। ये क्या है। ढोवाल इतना पतला क्यूं है। इसको तभियए औंध्र डाल और ड़ोसा बन जाएगा। ठीक है ठीक है एत लीस खक थेंख थेंख करे क जैगा ने और ऑके थेंक्स फिक है… ठैंक्स, ठैंक्स करें गिलिए अब हाँ खिलो से कनदेश का अब शेंच करने और बार आजा तुम लोग हाँ पावी हाँ पावी खंद लोग किया आजा गराए दो पहुन काव को हुई आज मेरमण बार भार आए तुम लोग LM UKimar मेरमvar झाल जो जो अढोच झाल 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 पारवधी पते हर हर महादे शंभो शिवशंकर हर हर महादे गिरजा पते हर हर महादे शिवशंभो पापा का रूम है तो रात भर नाचना दिन भर है सोना यही मेरी दुनिया थंदे थंदे पानी से नहाना चाहिए गाना आई अना आई रूज रूज मच्छी का सालन पूरे घर में है मैं कि यो खुश्वों जादी पापा मेरा टिफिंट डड़ी है क्या डड़ी आरे बहुत जाग ले नहीं बहुत जादा पड़ाई कर ले आपका कले रहते का सालन में पहिर तेरे लिए आखिक कमराद का सालन तेरे पचाकर रखा है पापा ये कल का है क्या जो गारा गारा था अरे मैं गाने की बात नहीं कर रहा हूँ ए ओल्डी जोर्ड मच्ची का सालन बासी अच्छा लगता है तुझे पता है मेरी दाली ने एक बात दो दिन बासी मच्ची का सालन मुझे खिला दिया था ऐसा पेज था कि मुझे अभी तक पानी है यह ले इडली के साथ खा और ले और ले पाबा मुझे नहीं चाहिए बाबा प्लीज खा लो बेटा बेटो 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 बहुत दीन हो गए हमने बैट के आराम से बादचीप नहीं किया है आज कर सकते हैं फिर से शुरू हो गए अरे बाबा तेरे कालेज में क्या हो रहा है तुम मुझे ऍैक भता दे प्लाइट अ सुरू करो क् फापा मेरे लिए कुछ दोसा बनाता हूं मैं आप बल्जाता है अप्लायट लेट ती फ्लाइट लेवड हो गई फिर मचली भी आने में लेट हो गया अब कस्टरबर कर रहे चिला चिली फिर क्या था तो देदी तो उनमें से एक चीजी चिलाने लगा आप रहा ऐसे मुसीबत आई गले में काटा फस गया था उसकी बीवी परिशान हो गई कहने लगी प्लीज कि अब रखा तो भावी बाप बेटे के बीच दरार आजाएगी और शादी हो गई तो ना बेटे के साथ बहु को भी समय लूगा बच्चे के बच्चे हुए तो अरे बाई अपने बीच जरा ध्यान दो अगर तुम्हें कुछ हो गया तो कौल समालेगा आपकी मुल्यवान सलाका दंद्यावाथ पुलिस की तरफ से हमें वर्निंगाई है इसी क्लास में से है वो बहतर होगा खुदी बता दे और आंग सस्पेंडिग दहूल क्लास जादे अरमतिक सामेदे I'm on I know madam इसको भी अभी याना था काम या कार्तिक तूतो गया काम से कुईस अकलप्रेग कर दो कर दो मैंडम मैंने कुछ नहीं किया वही ग्रेशेट में तुम्हारे पास कोई प्रूफ है क्या देखो वार गया वीडियो देखो सब्सक्राइब देखे मैडम यह राशाबूत कार्तिक तूतू क्या काम से अब तेरा क्या होगा हमारे जमाने में रामायन महाबारत पड़ाते थे सुमुर में और आज कल के बच्चे ही बगवान केनफ कार्तिक यस मैम मैंने किया था पर उसका एक रीजन है वो क्या इंडिया के दो महान ग्रंथ है एक रामायन और दूसरा महाबारत और दोनों ग्रंथों का कारण लड़कियों की इज़त से जुड़ा था अब हमारे कॉलेज की लड़कियों की केल कॉले से एंबन हुई जिसकी वज़े से मुझे कार रेस करनी पड़ी मेरे रहते हुए हमारे कॉलेज की लड़कियों के इज़त के साथ कोई खिलबार नहीं कर सकता इज़त का सवाल मैडम इज़त का थैंक्यू थैंक्यू पर वाट नहीं मतलब यह सब किस लड़की की वजय से हुआ यह जाने बिना आपने मुझे पनिश कर दिया उसके लिए थैंक यू अब यह जाने बिए पवित्रा नमस्कर सर अभी खाने में थोड़ा ताइम लगेगा हम यह पर खाना-खाने नहीं किसी को पकड़ने के लिया है किसको सर हो रहा है सर्थ ग्रहक भगवान समान होता है उससे यहां अरेस्ट करेंगे तो धंदे पे बुरा असर पड़ेगा उसका खाना-खाना हो जाए फिर आप बहार अरेस्ट कर लीजिए कि हम बाहर वेट करते हैं यह बच्चा इथा रहा क्या राक्य माली वो फिंक शर्ट वाला खाना खारा है रहा जैसे उसका खाना हो जाया उससी यह फेश पल्प दे देना चल जा जल्दी देखरा उसको देना रहें चुप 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 जुप बुलाए कर जा जा जदी कि पुलीस यहां पर क्यों आई यह फंप लेक है खाने के बार हम सबको दे और पेदी आ दूम ने बहुत जल्दी में हो तुम पहर दो आली आया सर इस यह सब क्या है मेरे लिए इतनी शिक्योटी देखो मैं आपके होटल में जो कहाना खाने के लिए आया हूं न कहने दो मुझको दकात को भूंको जैए हो कि जो कि सुनों ऐसा होगा नले फिर है जोडबाएं है कि और आ यह यह रहा था यह घ्याएं पर मैं खाना खाने केलिए आया ढ fiscal आके तो हो गया अब चलता हूं एक कोफी कारेगर नहीं है कारेगर है बड़ा मारिक ने ओडर लिया इनको आज हुआ थे आज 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 तेरा इंतजार खाले एक जारे हो जाने कोफी तयार हो गई मैडम को दे मैं कोफी हुआ हुआ है हुआ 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 है है ऐसी है वह बंजम मैंने अपनी पूरी लाइफ में ऐसे कोफी कभी नहीं पी थी कॉफी किसने बनाई है सुना मालीक मैम बुला रही है मैम इन्हों नहीं बनाया नमस्कार नाम क्या है कुम्ब कोडम स्ट्रॉम कॉफी मेडम मैंने आपका नाम पूछा मदू सुनन मेडम इस कॉफी से आपने मुझे इंप्रेस कर दिया अब आपके इस कॉफी से मैं सबको इंप्रेस कर सकती हूँ आज के बाद जब भी मैं यहां हूँ मुझे हमेशा ऐसी कॉफी मिलनी चाहिए और आपकी यह कॉफी टॉप आप दे वर्ल्ट है यह लीजे पैसे आप इस रेस्टूरान के ओनर हैं? आपको देखके लगता नहीं है आपको देखके लगता नहीं है आपको देखके लगता नहीं है ओके आपको देखके लगता नहीं है अब तो मालिक की लोटरी लग गई खोलो मुझे, पापा, पापा मैं तुमसे बात नहीं कर रहा हूँ, अपने पापा को बला रहा हूँ बेटा पापा, मुझे बात नहीं की क्या दरूरत थी ये देखो, पवित्र गोमुत्र, इसे बस पीना है पीना है? नो चांस नो चांस बोलने का तो ही भाइद है, पापा ने बोला है अब ये गोमुत्र नाज से बाहर निकाल, तो सारी जिव जनतू मर जाएंगे अब शराब नहीं पीएगा ना, अगर शराब पीएगा तो सारा गोमुत्र तुझे पूरा का पूरा पिला दूँगा मेरा प्यारा बच्चा है न, इसलिए तुझे समझा रहा हूँ वेरी गुड़ बाई एए, चेल बागियां से, पता नहीं कहां से आ जाते है यह क्या तरीका है? क्या प्रॉब्लम है यहां? आयू प्रॉब्लम मेरी मदर टेरेसा, अंदर चलो रस्रेंट में सब बेट कर रहे है चलो चलो हाई हे, बड़्ड़ बोई कहा है? किसका बड़्ड़? कर्थिक उसकी वज़े से मुझे कितना कुछ झीलना पढ़ रहा है, पता है न तुझे? हाँ यार, आज कार्टे का वर्थरी है कम से कम आज के दिन तो स्टूपिड, ऐसे इंसन का बड़्ड़ में कभी नहीं मनाऊंगी बस यही थे तुम्हारी फ्रेंट्शिप हाँ मैं हो रही हूँ सेल्फिश पर मुझे लड़के कबड़ने कभी नहीं मना सकती उसने तुम्हारे लिए कार रेस लड़ी थी और एक तुम हो जिसने उसे थैंक्स तक नहीं कहा देख उसने कार रेस की ये तो ठीक है बहले अपने फ्रेंट्श के साथ ऐसा कोई करता है जो उसने किया यह स्टॉप एट यहां पर सब फ्रेंट्श इकठे हुए हैं इंजॉयमेंट के लिए समझे ओके तुम सब इंजॉय करो उसका कैरेक्टर समझ नहीं आता है एक तुकिसी की तकलीफ में उसकी हेल्प करना फिर उसके साथ मजा करना और दूसरा केरेक्टर उस मजा में इंजॉयमेंट गुनना आए यह यह है यह यह है यह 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 अग मौश्य कोना पापा कार्थिक आहिए एक अगी त्यारी करो तबतर यार केक आए यह डूड डूसरी टेबल पर रखा है देए उसे तो कुत्ता खा रहा है यह आज इस कुस्त्ते का बाढ़ने है और कार्थिक का भी ए ग्या पोर्लों आए तू मार खाना है ग्या आया गुस्स वा याणो जगड़ा करते रहते गुस्स में देख़्रा यहूँ जोट ना मत्रिस्टो अपक्सी खाणू आया इतनी देर हो गई है फोन भी नहीं उठा रहा है बेटा करती कौने में देर हो जाएगी आपे ही केक काट दीजिए और गिफ्ट बार दीजिए केक काट के सर ठीक है बहुत देर से सब भेड़ भी कर रहे हैं हाँ चलिए कप अब कर देर केक्षि तुम गिफ्ट लेके नहीं आई उज्वे नहीं पता था यार कि आज इसका बर्डे है मेरी सिस्टर के बर्डे पर काटेख ने भी बहुत संदर गिफ्ट दिया था कार्टेख ने तुम्हारी बहुत प्यारा इंसान है और लड़कियों को तो हर प्रो क्या हुआ मुझे देखकर क्या सोच रही हो कैसे इंसान हो तूम हैसा कुछ नहीं है आम सॉरी इस अपे यह स्टॉफ इस मॉल के पास रुखना प्लीज तुम दो मिनट रुको मैं भी आया है यह बस बस यह लुगो है एक बदी नाइक देखने से तो लग रहा यह को इस पेशल गिफ्ट है अप्लाइट गारी समाब के चला ना अब लुकुल आराम से जांगा हुआ कि अरे यार पापा चलो जल्दी करो बरना देर हो जाएगी पापा मुझे कही जाने का मूड ने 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 कोई बहाना ने जलेगा चलो जल्दी या पापा चलो जल्दी प्रणाम पंडिची खुल्जा करवानी की प्रभु प्रभु यह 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 बिट्टा आज के जमाने में वीगोश्यों मेरे कर आपा चलो जल्दी यहां चलाना बहुत मुश्किल बहुत कठीन है रिसेशनलक से सब को अपने जिम्मेदारी का एसास होना चाहिए सच में एक बाप होना भी इतना आसान नहीं होता है पापा पापा क्या हो बिटा क्या बात है, से? वे आ टेररिस्ट। टेररिस्ट? हमने उसांके डाप कर लिया है, वो हमारे कब्से में है हम उसे तब तक नहीं छोड़ेंगे, जब तक कुम यहाद है होगा है कौन है वो? कार्दक कार्देख, आपके कब्से में है? में उसे कुछ भी नहीं होने दे सकती कार्देख एए हाई पवी यह क्या खर रहे हो? वीडियो गेम खेल रहा ही डेड, मेरी जान नहीं गालने थे तक यह क्या कर रही हो? मुझे मार चुरी है स्टूपड, यह कौन सा तरीका है? कॉलन जाने का बिल्कुल बूर नहीं था सोचांगे ले क्या करूँ इसने टाइम पास के लिए तुम्हें बुला लिया क्या गलत किया मैंने? यह क्या बुलाने का तरीका है तुम्हारा? छोड़ो हे पवी पवी डालिंग पवी रुको तो पवी रुक जाओ तुम्हें हमारी फ्रेंड्शिप की कसम बोलो क्या है? वहाँ बड़ी जंदी मान गई सीरिस्ली पवी बिलीव में दोस्तों मैं ऐसा मज़ग चलता रहता है और अच्छे काम पर शाजी से धरा जाओ अरे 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 यू उससे पास उसना जाओ यहांसे जो भी वह उसके लिए अरे हाई ममा तुम मुझे दिखते क्यों नहीं हो पवी काते थे कितना सताते रहते हो तुम मुझे आज ममा के ज़िए के पवी दिखे कहीं इसका मतलब येस है है क्या है अरे अरे लगता है सावजादे पूरा मैदार मार क्या है मेडम काफी ओ थैंक यू आप भी बैठे ना नहीं नहीं मेडम क्या हुआ क्या हुआ आपकी वाइफ का तो कोई वाइफ तो नहीं रही अरे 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 बेटे के साथ कोई मिसंडरस्टेंडिंग है राइट मच्चों के साथ तो चलता ही रहता है इसका मतलब आप उनर के साथ एक अच्छी पिता भी है अलाव इट सो अब लाइफ में कोई भी प्रॉब्लम हो आप मुझसे कह सकते हैं समझ गए ना हूँ आपना कॉफी बहुत प्यार से बनाते हैं थांक्यू आई लव इट जी माप अच्छा हलो हां हलो आपने मुझे डाइवोर्स नोटिस भेजा है हां तो ये पेपर्स भेजने का मतलब क्या है तुम इतने विना सुमज़ नहीं हो अगर आप ऐसा ही चाहते हैं तो हम अभी खत्म कर देते हैं जब हम काम के लिए दूर हुए थे तभी हमें अलग हो जाना चाहिए था इतने सालों से मैं इंतजार कर रही थी मेरा ही दिमाग खराब था पापा के साथ इसे बात मत करें प्लीज चुप कर दूँ अगर आप वह आप अपने अनलग के सालों मेरा चिली शिकायत उसने बस यह देखा है मुझा अब उसका यह त्रिया चरित्र मैं बिल्कुल पड़ाश्ट नहीं करने वाली बोल देती हूं तो अध्या आद्मियों में तिरिया चरित्र नहीं होता मामा तुमको बीच में बोला जरूरी है क्या तो आप अपने समस्ते हैं अपने अपको निमाग थेकाने पहें किया किनी किनी यही चाहिए ना आपको डेवर्स पेपर पे साइन में कर देती हूं ममा ममा चोड़ो ना ममा पें देना जरा एक कातिक फॉन बजा के परिशान क्यों कर रहा हूं तुम्हारे लिए डार्लिंग वो किस लिए बताता हूं बैठो तो ये भी ना आगया दिमांगा यही मोगा है तुमसे यह पागर तुम्हें कोई माइनर नहीं है क्या मैं इससे सिच्वेशन में हो इतनी सारी प्रॉब्लम्स है और ऐसे हालात में तुम्हें प्यार वैर के बात यह सूच रही है पवी सोच के जवाब दो वर्ना वर्ना क्या कर लोग बोला न अ शारे मर्द एक जैसे ही अपनी बखवाज बद करओ और तुम्हारे मेरे बीच पीसी यह पापा को लाने की जरुशा है क्या तुम्हें देख के लगता है कि तुम्हारे पापा केसे होंगे वह गासि ही कुछ मत बोलना क्यों तुम्हारे पापा आसमान से गूर्क्या है ट man ी hipp कि पाप आए इंट वे लिए तो नहीं कि विए वह क्या है न मैं कोई भी काम ऐसे ही शुरू नहीं कर सकता आप में बैठके बात करते सबसे जला लेना जरूरी है ना पहले आप आये बात करते होटल में अब आई है रहे जैसे मुझे एक वोचिंदेरा अजुटी मिलती है ऐसे नहीं आपके पास मिल ले आप ठीक है ना सर्ण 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 क्या हुआ सर्ण आप पुछ बोल लहीं रहे सर्ण कर्तिक इतना गुस्य में क्यों नजरारा अड़ीठा कॉलच मिछओ क्या है ऐसा कुछ नहीं है फिर फ्रेंड्स के साथ कुछ हुआ है अरे बेटा अपने पापा को नहीं बताओ कि क्या हुआ है मुझे कुछ नहीं हुआ है आप जाओ ना पापा ठीक है तुम्हारे लिए दोसा बना के लाओ बेटा नहीं इडली बोला ना कुछ नहीं चाहिए ठीक है ठीक है ठीक है पेटा क्या है पापा तभी तो ठीक है ना अरे यह क्या तुम्हारे पार खेले हैं तुम्हार पर जाओगे बेटा टावल काई टावल काई रहने तो पापा चुक्चा बेटे रहो आप मुझे अकेला की छोड़ देते चली जाए यह से जब देखो सर पर नासते रहते हैं तुम लोग यहां पर कब आ रहे हो हां हां बहुत चल्द आएंगे सुनों इतना समय हो गया तुम लोगों को यहां आए हुए कुछ दिनों के लिए यहां पर आजाओ यहां पर आओगे तो थोड़ा आराम मिलेगा तुमको अरे कैसे आएंगे यहां काम भी तो देखना अरजा एक जरूरी काम है आने के बाद ही बिताऊंगा वो काम क्या है जरूरी धिक है वो क्या बोल रहा है अपने अपी पूछ लो ना करती कुम आ रहे हो हाँ आए हो आउंगा अटि हम झांटी मुझे नहीं पता तुम दोनोंको यहां आना ही होगा तुम आ रहे हो ना अब बोलो राजा इतना अर्जेंट क्यों बुलाया मदू सुधन जरा ठेर जा मैं किसी से मिलवाना चाहता हूं तुछको वो देख अंकल आप मुझे स्वामी जी से मिलवाने लाएं स्वामी जी नहीं स्वार्व व्यापी है वो जाओ तो सही आज़ा बिटा अबिल दो वो आपा हूं Сबस्ता हूं वो obligation आफिर आएंगे, मैं जानता हूँ, आप हमारे बारे में कैसे जानते हैं, मैं जानता हूँ, तुम किसलिए आये हैं, जी पुम्राची, और तुम तो बेटा यहां आने वाले हैं, नहीं, ऐसा कुछ नहीं है, फिर क्यों आये, बस आ गया, तुम रुको यहां, तुम आओ जी, चलिए, तुम्हारी समस्य कर, अब क्या बता सो, ऐसा कुछ ने तो हम निकल, ने, ने, ऐसी भी बात नहीं है, स्वामी जी, हाँ, फिर भी, स्वामी जी, एक समस्या तो है, मैं अपने बेटे से इतना प्यार करता हूँ, लेकिन वो मेरी बात सुनता ही नहीं, लेकिन व वो अब बड़ा हो गया है, किनेज में आ गया है, तो अपने पापा का दखल देना अच्छा नहीं लगता होगा, ये बात समझनी चाहिए ना, लेकिन मेरे सामने तो बच्चा ही है न, इतने समझदार होकर ऐसी बात ही करते हो, आगे बोलो, अब क्या बताओ स्वाबी, वो अब क्यूं इतना परेशन हो रहे हैं, उसने तुम्हें क्या बोला, जिससे तुम इतना दुखी हो रहे हो, वो तो बताओ, वो मुझसे कुछ कह दिया, स्वामी, बताओ क्या बोला, बाद में देखेंगे, बताओ सही, बोला मेरे सर पे मत मचो, बस सिद्वे सी बात है, इस हर समस्या का कोई ना कोई निवारण है और मैं तुम थोड़ी देर रूप जाओ यहां आओ बीट तो आजकल क्या चल रहे हैं कुछ खास नहीं इंकल बस कॉलेज लाइफ और क्या है यह कॉलेज लाइफ क्या होती है सच बताऊं तो मेरे उम्र के सभी लोग एक साथ पढ़ाई करते हैं ऐसा है क्या सिर्फ पढ़ाई करते हैं या और भी कुछ होता है आपके कॉलेज में हाँ जी हमारे नैने दोस्त बनते हैं कॉलेज का इन्वाइर्मेंट बिलकुल अलग होता है हमें कैसे कैसे टॉर्चर जिलने पड़ते हैं आजकल कितना प्रेशर होता है हम यंग्स्टर्स पे ऐसा सब होता है क्या हमारे समय में भी ऐसा हुआ करता था लेकिन हम कहा बदले सच बात यह है कि किसने क्या कहा कौन कहा रहता है आसपास क्या चल रहा है कब से चल रहा है पापा को सब जाना है इसमें टॉर्चर क्या है वो अपना जीवन जीते हैं तुम भी अपना जीवन जीओ ठीक है और पापा? मुझे लगता है। पापा को नए दोस्तों की जरूरत है। एक ही अंकल उनके सालों से दोस्त है। और कुई दी? आई, चांसी नीये है? चांसी नी, है? आप चलो, कुछ दैर के लिए ऐसा सोचते हैं। स्तिति और समय को देखते तुम अगर उनके दोस्त बन जाओगे तो क्या होगा क्या ख्याल है यह कैसे हो सकता है तुम ज़रा सोच के तो देखो तो यह सब आप से पापा ने कहा है वो बस एक ही चीज़ चाहते हैं कि मैं उनकी हर बात मात पानी को अगर अलग करने की कोशिश करोगे ना तो भी मुम्किन नहीं हो पाईगा और यह तो बाप पे टिका रिष्था है इसलिए अपने बाप को दोस्त बना एक सौरी साब कुछ बदल देगा यकिन वालों सौरी मैंने अपने लाइफ में किसी को कभी सौरी नहीं का हां तो अब भी बोल दो इसमें क्या है तुम्हारे पापा ही तो है अफापा को क्या सौरी बोलना है अंकल आप भी मजा करें अब हगा कि बेटा मदुसुदा है यह ज़रा है जी सब्सक्राइब मैं जो खुछ भी भोलूगा तो सौ टाका पानी में जाना है यह पानी को छू कराना है केवल छुना नहीं है बलकि अंदर जाकर पानी में सिर्फ डुपकी लगानी है आषे पानी को वेडि़िक पानी में सुफब वाई एक बिल्कुर पाओगे था था झाइगे द्यागे कर दो कर दो कर दो एक स्वाहरा शंब कर दो कि इस पार अब करेंगे नहीं तक जाओगें और को Krassi सब्सक्राइब कि कार्तिक और मधुसुदन जी इतने दिन बाद हमारे यहां आए हैं और कहां छोड़ाए उन्हें आजाएंगे आजाएंगे तुम यहां ख्ला रहे हो हमें वहां किला छोड़ दिया है क्या अंकल से ऐसे बात करते हैं सुमान तुम हमारे बीच में मत बोलो यह सब स्वामी जी का कमाल है आंटी बापा और अंकल का दिमाग खराब हो गया है समझें आंटी स्वामी अरे पाप्रे उनकी मज़े से हुआ य लग है आंटी यह क्या कर है रहें बतता हूं पहले तुम दोनों अराम से यहां पर बैठो वो ऐसा हुआ कि सौत रखेव कर दीए बोलना चाते हो हम और बैटे की आत्मा को डाल दिया है और बाप भीर गया तुम दोनों के साथ आत्मा की अदला बदली हो चुकी है मेरी बात ध्यान से सुनो बाप को बेटा समालेगा बेटे को बाप समालेगा बस करते करते आदत पड़ जाएगी अब यही करना है बाप बेटे की जगा और बेटा बाप की जगा अरे लेकिन यह सब जोल जमेला कैसे पॉसिबल अंकल बेहस के आगे बीन बजाने से कोई फाइदा नहीं क्या समझे अब क्या सोचना जब चिडिया चुद गई थे पार्वती पतिये हरहर महादेव शंभोष शंकर हरहर महादेव जैशंको हेलो कार्थिक बेटा यहां पर हेल्थ डिपार्मेंट से अफिसर लोग आये हैं ओ ठीक है मैं फॉरान आता हूं कार्थिक बेटा पापा को भून दो हां ठीक है मैं उन्हें बता देता हूं नमस्ते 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 बेटा कपड़े तो पापा की तरफ पहने हो हां बस ऐसे ही वह जो हेल्थ डिपार्टमेंट से ऑफिसर्स आये थे बोलो कहा है पापा कहा है वह नहीं आज मैं मिनूंगा यह क्या यह बनाना लीव है मतलब इसके ओपर खाना खाय जाता है आपको पता आयूर्वेद शास्त्र में इसके बहुत सारे फाइदे बताए हैं नमस्कार नमस्ते सर्थ यह हमारे पुराने ग्रहक है इनसे आप अपे रस्ट्रो को रखा जाता है हमारे जो भी महिलाए काम करती हैं उनके नवजात शुश्वों को यहीं पर स्तनपान करवाया जाता है हमारे हाँ जितने भी महिला और पुरुष कारीगर काम करते हैं वो यहां पर एक परिवार के जैसे हैं चलिए आपको अपना ऑफिस बिदाता है हो तो य कर दो नहीं मैं साइन कर वालूंगा चीक कि अ कि अ हृँ बेटा बेटा एक नहीं साल से विजट धी विमाई है उसे मिटी में मत मिला नहीं पापा जो आप की इसद्ध में मिला रहा है अरे वही हमारी अदला बद्ली वाली बात देखो इन सब के लिए यहां पर अभी तुम ही मालिक हो आप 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 मौदर्ण ड्रस में जम रहे हैं अब यह में कोई कहने वाली बात है आज से सारे लोग मेरा केरेक्टर आप में देखेंगे क्यों ठीक है ना यह हमारे कुछ है अब भाई यहां से निकलते हैं देखो बेटा तुम्हें चेक बुक पर साइन करने के लिए बिलाया था अरे तुम्हें बार-बार क्यों याद दिलाना पड़ता है तुम्हारा साइन चाहिए आप बाकी का काम देखिए मैं साइन करवा लेता हूं हाँ ठीक है पापा ना जाने ऐसा कब तक चलता रहेगा क्या हुआ कितनी प्रॉब्लम हो रही है आहां बिल्कुल नहीं पापा आपका ऐसा बदलावा रूप देखके यहां होटल में सब चौक रहे हैं ओके उपर से आपका ये काम मेरी समझ के तो बाहर है आपका अंकल कार्थिक है यहीं पर पापा मेरे कॉलेज फ्रेंड है बात करी ना करिये तो लीजिए कालेज बोल रहा हो थाले यह कालेज में टीसी की मिल रहे हैं जो लेकर आओ मुझे बोलता रहाँ आप जाओ आप आप हो नाम कार्थिक ओ मैं तो भूली गया यह डूंस्तर मेरी क्लास्रूम मैं चला एक अवावापा को पछे लास्त तक तो पहुचा तो चले क्लासरूम तक तो पुल कैसे जाते हुए अरा अमारे जंदरशे में इतनी अनर्जी भरी है क्या पता है तुम लोगों में कितनी अनर्जी भरी हुई है वो तो मैं देखी रहा हूँ पपा दिस टूम अचा तमीज कहिंका इसकी हिमत के सरी मेरे साम्याने अभी बताती हू हाई एंड्रियू हाई तुम्हें सब क्लास्रूम तक चलोगे हाई डूट एंड्रियू एक काम करो मेरी कंड़ी हाथ लगके चले येस पिछ देखो मेरी कोई लड़की दोस नहीं है यू आर्ट पर्स्वाट है आम प्रॉड अप माइसल्फ एंड आम सो लखी वाड़क बाबी ये तो मेरी तरफ देखी नहीं रहा आई चिंपांजी लंगूर के मूँ में अंगूर छोड़ूंगा नाई बेटा तुम नोट्स कैसे कंप्रीट करें आप टेंशन प्यू ले रहे हो ये है क्लास्रूम जाई आंदर जाईए चली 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 लोगों को नमस्का नमस्का क्या है क्यों इंडिया के एलेक्ष्य में खड़े होने जा रहा है तेरी भावनाव को मैं समझ सकते समझ नहीं आ रहा सारे चेंज़े कार्टिक तेरा फोन पापा के पास था क्या अजीब सी बाते कर रहे थे घर पे सब कुछ ठीक है पवित्रा से बात होई क्या उपवित्राजी यह कौन है ई आैनल को विया तुम्हारी किसी से जान-पेजानकर आनी जल दी आउल यह कार्तिक पूछ रहे थे सहे प्वित्रा कॉन है यह है पित्राशिन करना मुझसे चलिए याँ से पवित्रा ये क्या बत्तमिसी है से कार्टिक की बज़े से आइनू तुम अपनी हरकतों से कभी बाज नहीं आओगी कार्टिक की अच्छाए के बारे में पूरा मलेशिया जानता है उसे किसी एविडेंस की जरूरत नहीं कार्टिक इतना फीमस है यहापी लेकिन तुम्हारे इस कर्टूर का मेरे पास एविडेंस है ओके नाओ लेट्स स्टार्ट क्लास फ्रम वेर वी लेफ्ट ओवर यस्टरे तर्न तो पेज नमबर 54 प्लीज कि वह पेड़ों कि मेरा हाथ दुलाओ इससे नहीं नीचारी डॉन विस्की है या ब्राणी विस्की डॉन ब्राणी से बाद में दुलाना अभी अभी एक का काम खत्म करके आया हूं मैं लेकर बुला है ओके डॉन माला दिदी डॉन बुला रहे हैं ओपर है यस दिदी यह यहां क्या कर रहे हैं आकर देखते हूं अगर डॉन की जगान डार्लिंग बुलाती तो कितना अच्छा होता माना लेफ्ट और राइट वालों को अपने साथ ले जाओं सेंटर को मैं देखता हूं टेक दिन ओके डॉन प्लीज आये यह कहां गए यहां पर जो बैठे थे वो कहां चले निकल गए पक्का नाना जी होंगे मेरे रूम का बातरूम यूज करना होगा उनको जल्दी जाए जाते समय लोग करके जाएगा ऐसे कैसे इतने जल्दी थोड़े ही जाओंगा किस करने आया हूं तुमको पहले इनको मला हातों को चुमूंगा अपनी तेक दुकान बंध हो गई कोई दे एक आंक से देखूंगा मैं अपना छोड़ूंगा नहीं टार्गेट आई वोंट लिव यू बेबी कि अ कि अ की या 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 य अरी इन अमम्हें पापा कि युद टर चुला के बांग रही है तो पावी का है इससे पहले कोई मुझे देख ले ममा चोड देखने में कैसा होगा तुम डर्ना ने डरता कौन है सामने आ गया ना तो ऐसे वारूंगे मुझे किटर आ रही हो अब चुप कर कहां गया और कुछ नहीं मिला आपको जाहिए नाना जी देखो वो यहीं कहीं होगा हम आइडिया हम वहां से शुरू करते हैं क्या ममा जटा इतनी बड़ी है क्या मेरे सामने इतनी जबान चला रही है ना आए टेंकी बत बोलती है चल जैसे ही सामने आएगा दे मारूंगी तुम चाकू गुसा देना उसको वहां से नहीं जाना चाहिए नहीं तो वह हमें नहीं तो बाद में मत बोलना ठीक है ध्यान से आओ हम उसको पकड़ लेंगे और कमरे में बंद कर देंगे और तुरंक पुलिस को फोन कर देना तुम सुपर आइडिया ठीक है आगे बड़े है सब सुन लेगा सुन लेगा तो पूछो इससे में बचसे थोड़ी ना आया है पितादी ना कोंचे भादा है वो पकड़े उसको चाहिए वहाँ वो देखें पिताजी छोड़िए मथ उस बतमाश को कहां गया पिताजी को अब थीक से लगाई यह वो भागा जा रहा है रहा है लो नाजी यह तो दोली नहीं हो जो जो गई तू लब जा तू राज्या कैसी उसक्सी का बढ़िया नहीं सिखा क्या तुम्हें क्या हुआ तुम्हें तुम्हें सब कुछ पता है तेखो मेरे पीछे तुम हाथ दोकर पड़ी हो ये तुम्हें शुभा नहीं देता मैं पीशे पड़ी हूँ जब भी कॉले जाता है उसे में रहती है मतलब प्यार खुबसूरत अहसास होता है जो तुम दोनों को हुआ है तब भी तुम लड़ते रहते हो कितना ड्रामा करते रहते हो तुम लोग अब जाकर उसे मनाओ तो ये बात है दोनों में प्यार है आप तो सब कुछ ठीक करना पड़ेगा अभी दार्लिंग का गुस्सा शांत ने अभी तक इस सो किट पिंकी पिंकी पॉंकी चिंपांजी ये तो वही है ये कैसी हो ये आई ही यू दिखा था पुझे है ये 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 स्टाफ डॉन के लिए ये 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 क्यों दो स्टाब डॉन के लिए ये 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 कि क्या है ये फीं ये ये याव इनतर डॉन की यह इस्यक्ति ये है आपकी सिकेरूटी का सवाल है डॉन इतना भी क्यों बचाया ग्लास में कोई बात नहीं जो मिल गया हो नसीव मिस्टर मदसूर माला येस डॉन तुम्हारा निशाना मिस हुआ हाँ डॉन पिछले कई दिनों से मेरा काम में ध्यान नहीं लग रहा ऐसा क्यूं कि सब कुछ बदल गया है अच्छा लगने लगा है किसी के ख्यालों में में खोने लगी मूं न जाने क्यों माला डोसा बना रही हो पूरी वितर रही हो जाओ थोड़ी देर के लिए बाहर गूंके आओ हमारे लिए टेबल बुक करो दीदी आपके लिए टिफिन बोल के गई है लंच वहीं से आएगा निमाग के दही मत कर डॉन के टिफिन में क्या जाएगा अब वही डिसाइड करेगी ना का यह मावस की रात और उससे देखो वह इतनी संदर चौदवी का चांद डॉन की क्य किसमत है डॉन बॉय यह सुना तो नहीं यह सुन रहे हैं तुमने सेलेक्ट भी कर लिया मैंचिंग निल गया मां ठीक है चलो और देखते हैं रुको रुको मत जो मां क्यों मेरे मुझ पे चोट लगी थी मैने बताया था ना कॉलेज का लड़का है यह वही इडियाट है कार अच्छी लगेगी दिखने में तो यह लड़का बड़ा शरीफ लग रहा है किसी के बारे में कुछ भी मत बोला कर चल यहां से यह ना कॉलेज का छटा हुआ बदमार्श है उसकी शकल पर मत जा बहुत ही खतरनाक लड़का है देखो कभी ताली एक हाथ से नहीं बचती यहाँ भाई प्रोबलम के है भाई और तेरा कभी नाए इसक्शूज में प्लीज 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 कॉल दा पूलीज ना इलाइक दाफाइट अमे धककन को ब धिंग वनली पेङो की ऑलत है वि प्लीज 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 पारे और उसके भुष्-छर्ड anders जिद्धा मत करो मैं देखता हूँ बहुत दर्द हो रहा है ना अरे भाई फर्सकेट बॉक्स तो चल दी इतना मार खाने के बाद उसी का इलाज कर रहा है आप चले बस हो गया हो गया अब दर्द कब हो जाएगा बेंट ग्रेट है ना क्या मैंने बोला था ने बदमाशे बक्वास मत कर यहां जो कुछ भी हुआ उसके बारे में क्या तुझे कुछ पता है पहले का जो कुछ भी है हम दोनों भुल जाते है और मुझसे जो बी गल्तिया होई होगी उसके लिए मुझे माफ कर देना हो गया ड्रामा चलो नहीं कार्दिक मेरी गल्टी यह सब बोलने की जरूरत नहीं है आराम करना भाई नमसकार नमस्ते आठी हम से गल्टी हुई कौन सी गलती अरे क्या पता हूं मेरी बेटी की वजह से आपको बहुत प्रॉब्लम होई थी ना उसने पताया था मुझे इसके प्राश्चित के लिए अगर आप हमारे घर चलें तो हम आपका हिलाज करना चाहते हैं तो आप पवित्रा की मम्मी हैं जी हां प्लीज मेरी बात म में लिखा है कुरान में लिखा है कि हिंदू मुस्लिम क्रिश्यन सब एक हैं तुम क्या कैसे मैं भी यही मानता हूं जूटा कहीं का जिमाग खराब हो गया है इस लड़की का अच्छा हुआ आप आ गए अंदर से लिए नश्टर रेटी हैं बेटा कार्थिक बहुत कितनी नौलेज है क्यों मिटा यहां तुम्हें पराय जैसा तो नहीं लग रहा है ना आपके आंकर मुझे अपने गाओं की याद आ गई हैं तुम्हें बात्रूमें बंकरती हूं कमरे में तुम्हारे लिए बहुत सा काम रखा है लाओ जाके सारे काम खतम करो अरे रे रे आये बैठिए ना बहुत जल्दी में सब बनाया है मैंने यह देखिए ना वाइट राइस है बिर्यानी बनाई है चावल की खीर है दाल है सबजी है बहुत कुछ है मेरे लिए इतना सब इसकी क्या जरूरत थी इतना सब तो कुछ भी नहीं है इतने कम समय में जो ध्यान आय क्या करूं बिर्यानी कैसी बनी है बहुत ही स्वादिष्ट है थोड़ी सी दाल टेस्ट करूं ना ले लूगा अरे शर्मा हो मत बेटा खाओ खाओ बेटा बेटा तुमसे एक बात करनी थी पवित्तरा के मम्मी पापा के बीच में बहुत प्राव्या शुरू होगे जी मैं स समस्ता हूं वह हमेशा लड़ते रहते हैं और असल बच्चों पर होता है इसलिए उसे किसी के प्यार की जरूरत है काश उनके बीच सब ठीक हो जाए समझने आ रहा नाना जी पताने उससे ऐसी बाते क्यों कर रहे हैं आप जो कहना चाह रहे हैं वो मैं समझ रहा हूं जब हमारे पास कोई चीज नहीं होती है तब ही हमें उस चीज की कदर होती है मेरी मां इस दुनिया में नहीं है मनी तीजा रिखी ये ले जा बाहर जाके सर्व करो स्पेशल गेस्ट आए हैं जाके सर्व करो जो भी किस्मत में लिखा हो हमें उससे खुशी-खुशी अपना लेना चाहिए ये तो सच कहा थूं थैंक्यू आप खाली जे आप सब लोगों से मिलकर आज मेरा मन प्रसन हो ग जब देखू तब सौरी कह कि अपना ड्रामा दिखाता रहता है जब हमारे पास कोई चीज नहीं होती तभी हमें उसकी कद्र होती है मेरी माँ इस दुनिया में नहीं है कोफी बनाएंगे उनकी कोफी हमेशा आफी तो बनाते हैं अच्छा मालिक में हूँ काफी भी मैं बनाओंगा अरे फिर तुम लोग यह क्या करोगे जा मैडम सिबल अपनी काफी खुद बना लेगी जा यहां से यह करेक्ट सिर्फ आप ही हमेशा मेरी लिए कोफी क्यों बनाएंगे मिस्टर मदे सुदन सोचा आज मैं आपके लिए कोफी बनाओं क्या हम 10 मिनिट के लिए कहीं बाहर जा सकते हैं कोफी पीजिए ना थांक यह बढ़्या काफी है मैंने कभी फैमिली नहीं देखी इसलिए संसकार क्या होते हैं यह यह मुझे नहीं पता है मैंने मम्मी डैडी किसी को कभी नहीं देखा है इसलिए परिवार क्या होता है ये में कभी जान ही नहीं सकी मैं हमेशा अकेली रही हूँ थोड़े थोड़े पैसे कमा कर गुजारा करके मैं यहां तक पहुँचे हूँ लेकिन अब मैंने सोच लिया है अब मैं जीना चाहती हूँ खुश रहना चाहती हूँ आपकी साथ हमारे बीच जो रिष्टा है वो सिर्फ इस कॉफी की वज़े से है अब इक कॉफी का क्या सीन है जब आपको मैंने रेस्टोरेंट में देखा था तब ही आप मुझे अच्छे लगने लगे और मुझे आपसे प्यार हो गया अब एक बल में आपके बिना में जासे हूँ इस ही है मैडम जड़ा गाड़ी रुकवा लीजे हां मुझे उतरना है ज्राइवर गाड़ी रुको थैंक यू है आप पर ये ड्रेस बहुत जच रही है और उससे भी ज्यादा आप अच्छे लग रहे हैं ओहो ग्याइग माला के पापा के प्रतिविचार ठीक नहीं लग रहे हैं आप मुझे सच में बहुत अच्छे लगते हैं मिस्टर मदसूदन तो अगर आपको बुराना लगे तो मैं तो समझी गया फाइनली येस, I love this idiot, I love this idiot हलो, कौन? पवित्रा के नाना जी घर पर हैं क्या? मुझे कुछ बात करनी थी किसली चाहिए? वो नहीं है ए, कौन है? मुझे दे, मैं देखती हूँ आप के बूल रहे हूँ हलो? हलो, पवित्रा की मम भी बोल रहे हैं क्या? मैं ही बोल रहे हूँ, आपने कैसे याद किया? अच्छा, नाना जी कहा है किचन में होंगे वो, यहां पर डिस्टरबंस आ रहा है न? फोन करती हूँ मैं डिस्टरबंस? हाँ, बोले, इते भावो क्यों हो रहे हो? तुम्हारा काम हो जाएगा हाँ, हाँ, नहीं, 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 हाँ, देखे मिनट तो लगता है न, यहां कोई देख रहा है, हलो, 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 हल चोड़ दे उसे तु ध्यान मत दे बेटा जब शादी तहीं थी ना तो उसमें भी ऐसी बाहुरी हो गई थी वो किसी लिए तो मैं बहुत खुश हूं मुझे कोई चिंता नहीं तू अपना दे आज के दो गॉट से भी बात करना बहुत मुश्किल हो गया है बहुत लोग हो द क्या आपको पता है कि पिछले साथ साल से इन कॉलेजेज की गरिमा को बनाए रखने के लिए हमने जी जान लगा दी है और यह आज भी बनी हुई है जानते हैं क्यूं उसका कारण है कॉलेज के बहुत अच्छे और प्यारे दो नौजवानों की वज़े से और उनका यह नय पूरा करता है अब यहां तो सबकर दिमाब खराब हो गया है कि अब कर दो हुआ है हम दोनु के जिस से लेके आज तक प्रेंक्स हैं वाइफ रिंग के वज़े तोट गए लेकिन कार्थि के सौरी फॉर्मूला की वज़े से हम फिर से दोस्त बन गए वी आर प्रेंक्स नाव मैंने सौरी कहा मैंने भी सौरी कहा वी आर है जीवन जीते हुए नजाने कितनों को हर्ट करते हैं और उन्हें वापस देखते भी नहीं है उन्हें मेसेज के कॉल के थ्रू या फिर मिलके सौरी कहा जा सकता है ऐसा करने से पूरे शहर में हर कोई प्यार करने लगेगा जिससे संतोश और भाई चारा पनपने लगेगा मुझे तनी यकीनी नहीं आ रहा कि ऐसा भी हो सकता है तुम बड़े मजाकिया हो तुम मन की बाते कितनी असानी से पढ़ लेते हो सच में तुम भी ना इनका क्या चल रहा है तो बताईए के ले मेल कॉलेज की दोस्ती के बारे में आपका क्या कहना है सर पहले केल एमेल कॉलेज की बिलकुल भी नहीं बनती थी पर अब हम सब एक साथ मिलकर रहते हैं इसी में सब की भलाई है और अब ये दोस्ती बनी रहेगी ओके सर ये जो सौरी की हवाई पूरे शहर में चल रहे हैं पूरा मलेशिया उसके लिए आपका शुक्र गुजार रहेगा लेकिन क्या यहां के माफिया गैंग पर भी आपके इस सौरी की हवाओं का असर पड़ेगा ये हमने एक छोटी सी कोशिश की है और पूरा शहर हमारी क कोशिश का हिस्सा बनना ही पड़ेगा जब पूरा शहर प्यार और भाईचारे में घुल गया है तो उन्हें भी शामिल होना ही बढ़ेगा इतनी कम उम्र में सैयम धैर इस समझ आपके अंदर कहां से आई सर जो आपने किया है उच्छा आपको देना चानिए ये मेरे का आप दो आपड़्य कौन अब तू बताना जुबान पे ताल है क्या कहां से आ जाते हैं पता नहीं भाउना है ठोक दूँँ रुप रुप लगता है कोई भीकादी है रीक मांगले के बैठाई यहां तो अनने बुलाया यह यह पता नहीं यह जॉन बीना काँ काँ से उठा के ले आते हैं हाँ भाई लगता है डॉन आ गए अधुरुपेट अभी अभी विकारी यांसे क्या कौन है वो क्या है बास मारा है डॉन आपको घर की डेस्स में पहचाना हो गया इसके लिए माफ कर दे ज्याonta है गलती हो गया डॉन माला मैंने बहुत मेनल से सब कुछ जमाया है इतनी आसानी से सब कुछ खत्म होने नहीं दूँगा मेरा भी परिवार था भाई बहन थे दोस्त यार थे मैं भी कुछ अच्छा काम कर सकता था लेकिन ये मेरी किस्मत में नहीं था मगर यह सब कुछ इस लड़के ने करके दिखाया इस लड़के की वज़ा से पुरे शहर में हमारी दहशत कम हो रही है जब तक मैं पहले जैसा ना करो तब तक मुझे चाय नहीं मिलेगा सभी का ना डॉन बॉइस को कि यहां क्या कर रही हो क्यों तुम्हारे पेट में दर्द एसा क्यों वह उसो जैसे ठीक है ओके बैलेंटाइन्स डे वंडरफुल चलो मैं रखती हूं मुझे जाना है मैं ब्यूटी पार्लर जाके वहां से टिप टॉप बनके आऊं की ना ठीक है बस निकल ही रही हूं अराम से अराम से इतनी क्या चलती है अशिर्वाद लेने की मैं क्यों लेने लगी अशिर्वाद हो मेरा दिमाग मत खराब कर अवकात में रहें अपनी यह आज कल के बच्चे भी बच्चे करें करें मुझे याद है एक समय वह भी था यहां बहुत मैंने पशीना बाते थे तब आप में जाकर एक वक्त का खाना नसीब होता था कि खाओ खाओ बेटा मुफ का खाना मिल रहा है ना मजे लेके खाओ बेटा क्यों बेटा बाप की तक्लीफे सुनकर खाना अलक से नीचे नहीं उतर रहा ना कि इतना सुनाना था तो खिलाई क्यों पाँ युअ कि अफज कर लिया वाइं इसको तुम्हारे बारे में बता रहा था था तो पिर बैट बैट जाना तुझानी जल्दी काह जाना है हुआ है मद्र सुन shutter Bene by एक तो कुछ भी नहीं हूं मद्र सुनागा और शुनाओंगा और अगर सुनना पड़ेगा मद्र सब्चौप लिए कितनी तकलीफी उठाते और इन बच्चों को यह मलेशिया में आ गए थे अपने बच्चे के उज्वल भविश्य के लिए अंकल का बहुत बड़ा घर था पर अंटी हमेशा के लिए चल बसी थी एक दिन पूरे गाउं ने इनको गाउं से जाने के लिए कह दिया था मैं कभी किसी का बुड़ा नहीं चाहता हूं नहीं चाहूंगा हम कल ही चले जाएंगे कोई दिक्कत नहीं हो यह सब को छोड़ जाड़के मलेशिया आगे मलेशिया आकर भी इसकी तक्लीफे कम नहीं चैप यह बच्चा संबालते हुए महनत करना रोड़ पर खड़े होके खाना बनाना सबके ओडर ले जाकर उनको खाना देना उस पे एक पिता का फर्स छोटे से कार्टिक को जूले में जुलाना और भाग भाग के काम करना खितना मुश्किल था इसका अच्छा खासा काम चलने ल इसके साथ में पिता इतना सब कुछ सह कर भी ये एक शब्द नहीं बोला कार्टिक बहुत पिस्मत वाला है जो उसे ऐसा बाप मेरा है जो दुनिया का सबसे अच्छा पिता है मैंने पापा के साथ बहुत बुरा बरताओं किया है और मेरे लिए उन्होंने लाइफ में बहुत कुछ सहा है I love him मैं उन्हें खुशी देना चाहता हूँ लेकिन कैसे येस सूपर पापा के लिए बेस्ट गिफ्ट माहलाजी ही है करना क्या है क्या मतलब आज वेलंटाइन स्टे है ना कार्टे कुछ प्लान तो कर रहा था तुम्हें नहीं पता बड़ा गिफ्ट भी लिया है ठीक है ओके वेलंटाइन स्टे सॉरी यहां यह नानादी आपको दिखाती हूँ अब कर दोड़ा रही हो मेरे लिए मैं भी तमसे बहुत प्यार करती हूँ यह क्या कर रहे हो यहां पर तुम इधर आओ अपी वेलंटाइन स्टे लिए पता नहीं मैं आहाँ हूँ इधर आए आता हूँ आता हूँ वहां छुप छुप के क्या देख रहे थे क्या मिला वहां देखके हम सब यहां पर क्यों आएं यहां हम किसको ढूण हुकίν कि तुम्हारे माई आगे पथी है किसी का इंतशार कर रहे यहां आने वाला है क्या यहां से सुने जो भी आएगा आट उसको और मां को हम रंगे हातों पकड़ देंगे अगी को हुआ तुमेले भहीया क्या हो कि अब यूदिए आपको दूढ़ा अब यूदिए आपको दूदिए पूप कितने दिलों के बाद आपको देख रही हूं और आप सौरी कह रहे हैं आज कितने खुश मापा सच में मुझे बहुत खुशी हुई सारी पाप कम बिटना है सच कर दो हमें मिल्वाने की बीचे कार्तिक का बहुत बड़ा हात है कार्तिक तुमने परिवार को मिला दिया थाएंके बिचे कार्तिक की खुशी है थेंक यू लगता है यह पागल हो गई है औरे पाप्रे वो चुम्मा उसको दे रही है तुझे नहीं अरे पवित्राई क्या कर रही हो जो मुझे करना चाहिए क्या करना चाहिए कहां देख इतना भी नहीं समझते अब क्या करूँ अगर तुम्हें ठीक नहीं लगता तो तो सॉरी सॉरी इसमें तुम्हारी गलती नहीं है यह सब तुम कार्थिक के साथ करना अच्छा लगेगा शादी के पहले यह सब चीजें करना मुझे ठीक नहीं लगता कार्थिक मैंने तो गलत काम किली शॉरी कहा था रुको तो यह गलत है क्या कर रही हो तो इस पी अरे यह सब नहीं मैं नहीं करा चाहता है कार्थिक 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 बच गया अब कहा फस गया रहे बेटा मैडम डरो मत कार्थिक क्या मुझे नहीं जानते हो तुम क्या मतलब है आपका मैडम मैं शादी करूंगी घर संभालूंगी हम सब साथ रहेंगे किस के साथ मैडम तुम्हारे पापा के साथ अरे आपको कोई गलत फैबी हुई है मैडम ना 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 मैंने उन्हें पसंद क्या उसका कारण है तुम्हारे पापा की साथ क्या और उनकी शराफत मुझे बहुत काउट करने की क्या जरूरत यून्हें प्लीज अपने पापा के बारे में ऐसी बाते करना ठीक नहीं वो कितने प्यार इंसान है उन्हें भी किसी के साथ के जरूरत है कार्थिक और वो साथ उन्हें जिन्दगी भर मैद हूंगी पता नहीं कार्थिक कौन ले गया? कार्थिक तो मेरा बेटा है किसने बड़ी कार्थिक गुंडे थे और माला जी तो फिर कोई टेंशन नहीं आप जानते हैं उन्हें उनकों बहुत अच्छी तरह से जानता हूं तो फिर कोई प्रॉब्लम नहीं है इतनी आसानी से कार्थिक ने मेरे मम्मी पापा को इतने सालों कि बाद फिर से मिलवा दिया अब मैं चलती हो उंकल बाई कोई बात प्रॉब्लम नोप्राफिल्म यह मुझ से प्यार करती है और उसे शादी भी करना चाहती है अब मैं चलती हूं अपको बहुत समय ले लिए नहीं बिटा ऐसी कोई बात नहीं है पर सब मेरा बेट कर रहे हैं और अपनी शादी से पहले मुझे कार्तिक के बारे में सोचना है वो खुश रहे उसकी लाइफ में सुकून हो इससे ज्यादा खुशी की बात और क्या हो सकती है कार्तिक के लिए मैं कुछ भी कर सकता हूं कि अपना खयाल रखना कार्तिक ठीक है आए बाबा इतना अंधेरा क्यों है बेटा क्या कर रहे हूं यह तो सही हाँ लाइच यह सब तुमने किया हाँ कुछ शक है यह सिरिस्टी हाँ अब आपा मुझे तो विश्वास ही नहीं है आगे तु दिखिए हाँ बहुत कठीन है सबको अपने जिम्मेदारी का एसास होना चाहिए सच में एक बाप होना भी इतना आसान नहीं होता है पापा आपने बहुत किया है मेरे लिए अब बैठी है अब मेरी बारे कुछ कर दिखा लेगा बहुत दिन हो गए हमने बैठ के आराम से बात चीपने किये आज कर सकते हैं पापा आज मैं आपके लिए दुनिया का सबसे अनमोल गिफ्ट लेकर आया हूँ पूरी लाइफ में खुशी और सुकून ही सुकून रहेगा कौन सा गिफ्ट वो डॉन की राइट हैंड वाली के बारे में मैं कोई शाते नहीं करूंगा क्यों पापा तुम्हारी मा आज भी मेरे साथ है जानता हो बहुत अच्छे से क्या पता है मैं तुम्हारी मा की बात गता हूँ उस चांद को देख एपनी मा का चेहरा दिखाई देता है यह सब अपनी जगह ठीक है वगर आपकी लाइब पार्टनर का क्या बताओ मा तो आसमान से उतर के आएगी नहीं आपका अपना भी कोई जीवन साथी होना चाहिए ऐसा मैं सोचता हूँ माला जीर परफेक्ट है पवीत्रा भी उनको अच्चे से जानती है और पवीत्रा तुम से प्यार करती है I know इतनी प्यारी घरेलू संसकारी लड़की है वो जाओ जाकर उसे प्रपूस करो मुझे तो उसे सब आके पहले ही बता दिया है तुमको क्या बताया सुबद 6 बजे से लेके रात को 8 बजे तक हम साथ थे, लेकिन कार्टिक में I love you नहीं का, इसलिए, डाउट पागल हो क्या, ऐसे भी कोई बात करता है, पापा, ये सब बाते बात में करेंगे, पहले माला जी का मैटर सुल जाते हैं, मैं अकेला ही खुश हूँ, मैंने बड़ी मुश्किल से सब कुछ बनाया है, सच कहूँ तो मेरे लिए सब कुछ तुम हो, मैं आपको छोड़ कर कही जाऊंगा, पर कोई है जो आपसे बहुत प्यार करती है, और यकिनन सारी जिंदेगी आपका हमीशा साथ देगी, आज तक आ ही मेरे दिल की बात, ठीक है, सबसे पहले पवित्रा की घर जाओ, और उसे अपनी मन की बात बोल कराओ, जल्दी जाओ, उसके घर जाने की ज़रूदी क्या है पापा, कली मुझा आगा I love ही बोल के ही है, कैसी बात कर रहे हो बेटे, जब तक तक तो मुझसे कुछ कहोगे न पूछ कर आता हूं से, रुप जा, रेजिदेंस एरिया, I love you, कार्टिक, बेटा, बेटा, मीचू कार्टिक में, अरे बापने कार्टिक, उठो बेटा, अरे उठ जाओ, अरे उठ जाओ, बहुत बड़ी घरबर हो कही है, पापान रात भर जागाओ, इससे बुरा और क्या ह हो सकता है, अरे बेटे, या तेरे बापने I love you कहा, और वो समझे कि मैं कार्टिक हूं, वो जो तो आप स्यूसाइड करना पड़ेगा, स्यूसाइड करने के लिए सुबह का मौरद ठीक नहीं होता, बेटा, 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 क्या है पापा, अरे वो इधर ही आ रही है, पहल का जा रहे है, प्हळे दोनों क्या करते है, ये तो देखले है, हाइ कार्टिक, एरे, कहा ले जा, अरे बेरी बातौ सुरो, अरे, अरे अरे, पिरेज और ये कैम के तबहुए, पापा,AKAKAKAKAKAKAKAKAKAKAKAKAKAKAKAKAKAKAU हाँ है अलो पापा कहां जा रहे हो अ हम कहां जा रहे हैं पोर डिक्सन जा रहे हैं पोर डिक्सन किसलिए वहां क्यों जा रहे हैं डेटिंग करने क्या का डेटिंग करने क्या का रहे हैं रहे हैं आप का पीछा करो तुम्हें पीछे बैठने के बजाए अगर जमीन पर मैं चलता तो मुझे जादा अच्छा लगता है यहां मालाची माला जी यहां क्या कर रही है आप रही पापा समझ के मेरे साथ कुछ कर दिया तो कहां गई आप यहां किसे आप लोगों की सिक्यूरिटी के लिए लेकिन आप क्यों करोंगी वह पापा ने कर नहीं कोई सीरियस बात नहीं कार्थी की बज़े से डॉन के बिजनेस में प्रॉबल्लम आ रही है सो कार्थी के पिछांके गुंडे लगे हैं लगने दू अरे रे कुछ होगा तो नहीं नो प्रॉबलम मैं हूं नहीं आप अकेली हैं यहां बागी दूसरे रूम में हैं एंजॉय कर रहे हैं एंजॉय मतलब कार्थी मुझे बाहर जाना है कुछ अर्जेंट काम आ गया है मैं तोड़ा पानी बिलूँ काम है मैं हूं ना देखिए मेरा गला सूख रहा है जड़ा दो फूट पी दो लूँ पानी शौ मैं अभी पानी लेकर आई मैंने सिर्फ पानी भांगा है तुम उस तरफ बैठो मैं ओडर करता हूं अरे बगवान अरे क्या कर रही हो ने ने पानी नहीं पीना है जूस ओडर कर दीजिए बगवान मुझे इस लड़की से बचाओ मैं सिर्टिविरा जाकर प्रसाच चलाओंगा आई वंट चिकन नू बेटा आज तो तुम्हारी शामत आने वाली है पता नहीं आगे तेरा क्या होगा और जो भी होगा जेलना तो पड़ेगा यह बगवान यह लड़की तो आज मेरा धर्म भरस्ट करने पर तुली है यह बबाप पतानी क्या करेगी एक जूस में दूस्ट रहा एक मेरी लिए थोड़ा रूमैंस तो बनता ही है नौ प्यास लग जाए तो जूस भी अच्छा लगता है यह राइट आपको पता है आप कितने हैंसुम हैं ओ सिरियस्ली आहां मैं पोच्छते हू ना ए बगवान इसको क्या पता कि मैं इसके होने वाले पती का बाप हूं मैं इसके आगे बीन बजाने से कोई फाइदा नहीं क्या समझे बचालो शिफशंभू कि रूम में हाली मुन मनाने के लिए नया कपल आया है मिशादी के बाद यहीं आएंगे क्या ख्याल है पारवती पती यह अब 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 एक आती जूस तो खत्म करके जाहिए कर अब तो डॉन के हाथ से निकल गई डॉन बेचारा भाटे शांभू शिफशक्कर अरहां कर रहे थी मदू भाई बहुत बुरा हाल है हमारा ने क्या बात कर रहे हो आप पर स्वामी का आशिर्वाद है ऐसी बात करना ठीक ना अरे बोड़ापे में आपको जवान बना दिया तो मज़े करो औरसे बाहर निकलने को कुछ सवामी जी ने हमारी अदला बदली की थी अब वही ठीक कर सकते हैं सुअबी जी ने हम दोनों से बात की थी उन बातों में ही कहीं इससे निकलने का हल हो पानी को अगर अलग करने की कोशिश करोगे न, तो भी ये मुझके नहीं हो पाईगा, और ये तो पाप बेटी कारिश्ता है, अपने पाप को दोस्त बना, एक सौरी साब कुछ बदल देगा यहिए पाइगा सौरी, मैंने अपने लाइट वे किसी को कभी सौरी निका हाँ, तो अब भी बोल दो, इसमें क्या है, तुम्हारे पापा ही तो नहीं है, पापा को क्या सौरी बोलना है कर, आप भी मता करें, पापा, क्या हो बेटा, सौरी पापा, हुई, हुई नमसकार सर, आप स्वामी ही है ना स्वामी? हाँ, मैं ही हूँ, कार्तिक, अल अके? हाँ, अल अके, बस अब फिको वापस चेंज कर दीजिए, हमें अपनी गलती समझ में आ गई है, जीवन में रिष्टों की क्या इमित होती है, वो भी हमें समझ में आ गया है स्वामी, पर सब्सक्राइब बहुत हुआ स्वामी हमें पहले जैसा कर दीजे बस इतने सी बात आप दोनों को एक ही समय पे एक साथ स्नान करना है इतना ही स्वामी जी हमको फिर एक बार बीज़ पर जाने की जरूरत होगी उसकी जरूरत नहीं अपने पात्रूम में ही नहां लेना वरना तुम बोलो के समंदर को यहां लेके आवा और हां शाम छे के पहले स्नान करना है अगर नहीं किया न तो फिर एक साल बाद मैं भी कुछ नहीं कर पाऊंगा पाऊंगे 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 पूरा केक चट कर गए पापा यह तुम्हारे लिए केक रखा तुम्हारे लिए केक रखा दो हो और केक एक ही पीस है देदो क्या देदू केक अरे वो तो मैंने कपका खा लिया तुम्हें बोलने की जरूरत थी एक ही पीस बजा था मुझे बहुत भुक लगी थी इसलिए मैंने खा लिया अब इनको कुछ और खिलाना पड़ेगा चला शुरू हजा बॉइस अरे या उसका पीछा करो जितना सिधा समझता था उतना यह है नहीं पता करो इसकी सेटिंग इसके साथ है आपकी माला के साथ है क्या माला बात की आप समझदार हैं एक लड़की भी नहीं संभाल पाया थो है ही रो है पूरे के पूरे मलेशिया में एक ही डॉन है वो मैं हूँ जब कुछ बोलता हो तो करके दिखाता हो देखना जाते हो तो देखनो एक ही पार मारूंगा डॉन हम गोली चलाने के लिए गोली डालनी पड़ती है कभी हाथ में पकड़ी है तेरी है तेरी है तेरी को आकर देखता हूं तो आकर मेरा क्या करने वाला है उससे मुझे कोई मचाने वाला है यहां पर कर देखता है यह आटोमेटिक लॉक है चाबीस ही खुलेगा किसी को इसे खुलने के लिए बोलता हूं जान बचाना को पर लोटके बुद्धान को आए बात से लॉक है लो पानी पिलो आइडिया मैं किसी कमरे में बंद हो जाता हूं मुझे यहां जोड़के कहां चलेगे तो अरे बचाने आ तो गया ना उसे बात में देखना पहले मुझे क्यूं मुझसे डर गया क्या बड़ा हीरो बन रहा था मेरे सारे धंदे को बरबात कर दिया सभी के मन से टॉन का डर खत्म कर गया तुने यह तो अपने बाप से भी दस कदम आगे है काता नंबर फाइब फ्लाइंग एगाल स्टाइल अरे आराम से मरो यह बुड़ा है मठ जाएगा चुड़ा मुझे जल्दी डॉन एक आदमी साब इतनी मार कैसे खा सकते हैं आपको उठना पड़ेगा उठ जाएए डॉन देखिए डॉन यह एक्शन का समय है मुझे तो मार से रियक्शन हो गया है चिंता मत्रो डॉन मैं उससे छोलूंगा नहीं डॉन कातित क्या बार क्या तुभी मार खाएगा क्या मैं आने हूं तुम्हें चला कार्दिक कार्दिक अब तुम जाने भी दो ना ठीक है माला की वज़े से तुम्हें माफ कर देता हूं यह लोग मेरे रूपो तुम मत बोलो मुझे सब कुछ पता लगिया है तुमने तो मुझे बताया नहीं यह लोग तुम्हारे अपने हो गया अच्छा हुआ मैंने कुछ किया नहीं तुम इनके साथ यहीं रुको मैं थोड़ी देर में आता हूं अपने अच्छा बल्कुल सच बोलना बता दो इन लोगों को कि हमारा रिष्टा क्या है वह यह तो मेरे लिए नानाजी समझाए कितना गीरेंगे कि मैणाप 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 पट्रेट आजहाँ कि वजे से मेरा पेटा पाच गया हमारा बेटा बचके है प्लिस पा मुझे मन्सुरे थैंक्स पा नूदिस हाँ यह यह थैंक्यू थैंक्यू माम कैसे हो सब रभू की क्रिपा है बेटा वह तो हई पर माला जी का इस काउंटर पे वेलकम वाव सूप पापा का है पापा सबने है हाई पापा हाई बेटा माला जी को कैश काउंटर देकर आपने बहुत अच्छा किया वह वहाँ पर सब कुछे से संबाद लेते हैं हाँ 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 आप अर यह पीछे कौन है हमारी किचन में नया शेफ आया है वह सूपर खाना बनाता है हाँ मास्ट